इमरान खान के साथ हुआ खेला। हाल ही में पाकिस्तान में हुए चुनावों में इमरान खान के साथ एक खेला हो गया। जय हिंद साथियों, welcome back to PS study YouTube channel. तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। तो हाल ही में 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान में चुनाव हुए प्रधानमंत्री पद के लिए। इसमें तीन पार्टियाँ मेनली थी, तीन उम्मीदवार थे, एक इमरान खान, दूसरे नवाज शरीफ, तीसरे बिलावल भुट्टो। ठीक है, बिलावल भुट्टो, तीन ही व्यक्ति थे इसमें। अब चुनाव हुए तो 8 फरवरी को हुए। अब ऐसा होता है चुनाव पाकिस्तान में कि जिस दिन चुनाव होते हैं, चुनाव जैसे ही ख़त्म होते हैं उसके साथ ही वोटिंग स्टार्ट हो जाती है और पूरी रात वोटिंग होती है, दूसरे दिन रिजल्ट आ जाते हैं। ठीक है, तो 8 फरवरी को चुनाव हुए, 9 फरवरी तो को रिजल्ट आना था। लेकिन क्या हुआ कि जैसे ही सेना को पता चला, जैसे ही सरकार को, जो विपक्ष था उसे पता चला कि यहाँ पर इमरान खान जीतने वाले हैं, तभी सेना ने क्या कर दिया, एक खेला कर दिया। देखो, आपको ये तो पता ही है कि कभी भी पाकिस्तान में पाँच साल तक कोई भी एक साथ पीएम नहीं रहा है, यानी कोई भी एक पीएम पाँच साल तक नहीं रहा है। या तो वहाँ पर सेना का इंटरफेरेंस होता है, या फिर कोई भी पीएम होता है उसे मार दिया जाता है, या फिर जेल में डाल दिया जाता है, या फिर सेना के द्वारा उसे हटा दिया जाता है। आपसे कोई बात छुपी नहीं है, अभी यही इमरान खान के साथ हुआ था कि 2023 में इमरान खान को हटा दिया गया था मई 2023 में। उन पर आ, मतलब गलत गलत आरोप लगा करके, और उनकी आ, जो पार्टी थी, ठीक है, पीएलआई, पीएलआई थी पार्टी, उन पीटीआई थी, जिसका फुल फॉर्म है पाकिस्तान तहरीक इस, इंसान इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनकी पार्टी थी, इसी को ख़त्म कर दिया गया। इनके चुनाव चिन्ह था बल्ला, उसको ही ख़त्म कर दिया गया था और इन्हें जेल में डाल दिया गया था इमरान खान को। ठीक है, तो क्या हुआ यहाँ पर कि अब ये फिर से लड़े। अब ये किस पार्टी से लड़े जब इनकी पार्टी ख़त्म कर दी गई तो, तो साथियों ये पार्टी से निर्दलीय पार्टी से लड़े थे। ठीक है, इमरान खान। अब ये अच्छे खासे वोटों से जीतने वाले थे, चुनाव आ जाते आठ फरवरी को, लेकिन जैसे ही पता चला सेना को, सेना ने क्या कर दिया, उसमें आ, इंटरनेट बंद कर दिया, टीवी वगैरह बंद कर दिए, कोई भी टेलीकास्ट नहीं हो पा रहा था, जनता नहीं देख पा रही थी। और अंदर अंदर क्या किया, देखो इनके यहाँ पर, हमारे यहाँ तो ईवीएम से चुनाव होते हैं, इनके यहाँ पर बैलेट पेपर से होते हैं। तो क्या हुआ, बैलेट पेपर निकाल निकाल के उसके उनको हटाया जा रहा था। ठीक है, फिर जब बाद में पता चला कि कोई इंसान पहले ज़्यादा वोट पा चुका है, लेकिन फिर जब बाद में इंटरनेट ऑन किया जाता है और टीवी पे कास्ट चल रहा होता है, तो उसमें पता चलता है कि पहले तो इंसान के इतने वोट थे और अब इसके इंसान के कम वोट हो गए, ऐसा कैसे हो सकता है। तब पता चलता है कि हाँ, इसमें सेना के द्वारा खेला कर दिया गया है। तो सेना के द्वारा खेला कर किया जाता है मेनली। ठीक है, बाकी यहाँ पर सेना का शासन कोई एक दो बार नहीं, बल्कि तीन बार लगा है और लगभग पैंतीस से चालीस साल के लिए सेना का शासन चला है। देखो, मैं आपको एक आंकड़ा बताती हूँ कि उन्नीस सौ अट्ठावन से इकहत्तर के बीच सेना का शासन रहा था, सतहत्तर से अट्ठासी के बीच और निन्यानवे से 2008 के बीच सेना का शासन यहाँ पर पैंतीस से चालीस साल के लिए लगभग रह चुका है। तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ पर सेना भी पार्टी में कितनी एक्टिव रहती है, ठीक है। यहाँ पर कोई भी यहाँ पर कोई भी प्रधानमंत्री पाँच साल के लिए नहीं बना है। या तो यहाँ पर सेना का शासन रहता है, सेना का हस्तक्षेप रहता है, या फिर सुप्रीम कोर्ट का, या फिर कोई भी राजनेता इसमें हस्तक्षेप करता रहता है। कभी अमेरिका करता रहता है तो कभी अदर कंट्रीज करते रहते हैं। तो यहाँ पर साथियों ये होता रहता है, ठीक है। अब देखो मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पर टोटल यहाँ पर जो सीट है वो 336 सीट हैं, जिसमें से जो चुनाव हुए हैं वो एक सौ दो सौ छियासठ सीट पर हुए हैं। 336 में से दो सौ छियासठ सीट पर चुनाव हुए हैं। और जो पाकिस्तान, जो P L I P T I है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो इमरान खान की पार्टी है जिसका चुनाव चिन्ह बल्ला था, उसको 134 सीट मिल रही थी, ठीक है। जो भी 134 सीट जीत लेते जीत लेता है वो सरकार बना लेता है। तो यहाँ पर इनको अच्छी खासी सीट 134 तो टोटल है, उसमें से इनको अगर मैं बताऊँ इमरान खान को निन्यानवे सीट मिल रही थी, बाकी बिलावल भुट्टो को तिरपन और नवाज शरीफ को इकहत्तर सीट मिल रही थी। यहाँ पर क्या हो रहा था कि नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो एक साथ मिलाकर सरकार बना लेते, लेकिन जैसे ही सरकार को पता चलता है कि भाई राजनेता पार्टी बना ले जाएंगे, सरकार बना ले जाएंगे, तो यहाँ पर सेना हस्तक्षेप कर देती है और यहाँ पर धांधली करके उसको दिखा देती है कि भाई किसी को भी वोट नहीं मिले हैं। तो यहाँ पर सेना का शासन तो लगना ही है, जब किसी को वोट नहीं मिले तो सेना का शासन ऑब्वियसली लगना है। तो यहाँ पर आपको समझ आ गया होगा। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि जब 336 सीटें हैं तो दो सौ छियासठ सीटों पर ही चुनाव क्यों होता है? तो बाकी जो सीटें हैं वो महिलाओं के लिए और अन्य वर्ग के लिए आरक्षित रहती हैं, जिसपे कि मनोनयन के द्वारा वहाँ पर चुनाव किया जाता है, यानी मनोनयन उनका किया जाता है। ओके, तो एक सौ चौंतीस सीट जो भी ले लेता है दो सौ छियासठ में से वही सरकार बना ले जाता है। तो यहाँ पर बना रहे थे नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो, तो इमरान खान तो नहीं जीत पाते क्योंकि ये दोनों सरकार बना ले जाते, ज़्यादा सीट ले जाते, बट हाँ ये है कि पता चल जाता है और इसमें इमरान सेना है वो हस्तक्षेप कर देती है, ठीक है जी। तो यही है कि इसमें एक ही दिन में करा लिया जाता है क्योंकि चौदह करोड़ जनसंख्या ज़्यादा करोड़ है नहीं, तो उसको एक ही दिन में शुरू करा दिया जाता है और फिर वो हो जाता है। नौ मई को ब्लैक डे के रूप में भी मनाया गया था क्योंकि उस दिन क्या हुआ था कि लोकतंत्र की एक तरह से हानि हुई थी कि किसी चुनी हुई सरकार को आप हटा देते हैं, सेना के द्वारा हटा दिया जाता है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा हटा दिया जाता है और वहाँ पर एक सेना का शासन स्थापित या फिर अपने मनोनयन के द्वारा एक व्यक्ति को बिठा दिया जाता है। तो नौ मई को ब्लैक डे भी मनाया जाता है यहीं पर पाकिस्तान में, ठीक है जी। यही आपको जानकारी देनी थी। बाकी आपका क्या विचार है इस आ, मतलब धांधली में कि लोकतंत्र है फिर भी इस तरह से धांधली होती है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। जय हिंद।